नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में भी google play store से मैसेज आता है, नोटिफिकेशन आता है कि 38 updates available, 20 updates available, 10 updates available, ये क्या है और इसे कैसे आप ठीक कर सकते हो, चलिए आज की इस वीडियो में बताता हूँ। जैसे कि मेरे पास नोटिफिकेशन आया है google play store से कि 38 अपडेट्स are available. सो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि google play store यहाँ पे ओपन हो गया है और यहाँ पे ये अब ऐप दिखा रहा है कि 38 एप्लीकेशन अपडेट करने के लिए यहाँ पे बाकी है। सो यहाँ पे जितना भी यहाँ पे एप्लीकेशन दिख रहा है ये सब अपडेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये नोटिफिकेशन देता है google play store कि आपके जो स्मार्टफोन में जितना भी एप्लीकेशन है वो सब एप्लीकेशन अपडेट मांग रहा है। तो चाहे तो आप यहाँ पे सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा अपडेट ऑल, इस पर क्लिक करके पूरा एप्लीकेशन एक ही बार में अपडेट कर सकते हो। अपडेट ऑल पर क्लिक कर दोगे तो एक बाई एक सब अपडेट होता चला जाएगा। या आपको पूरा अपडेट नहीं करना है सब एप्लीकेशन को, तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन आप अपडेट करना चाहते हो उस एप्लीकेशन पे अपडेट आपको दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके उस एप्लीकेशन को आप अपडेट कर सकते हो। तो इसका मतलब यही है कि जितना भी आपके मोबाइल फ़ोन में एप्लीकेशन है वो सब एप्लीकेशन अपडेट मांग रहा है, उसे आपको अपडेट करना है। वही नेट नोटिफिकेशन यहाँ पे google play store आपको देता है कि ये एप्लीकेशन आप अपडेट मांग रहा है।